मनुष्य के जीवन के अंदर प्रयोग होने वाले मुहावरे व लोकोक्तियों की संख्या बहुत ही अधिक है और आज हम इस वीडियो के अंदर jaisa desh vaisa bhesh muhavare या लोकोक्ति के अर्थ व इसके वाक्य प्रयोग के बारे में बड़े ही विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि jaisa desh vaisa bhesh muhavare या लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है। यानी इस मुहावरे या लोकोक्ति का अर्थ होता है जहां रह रहे हो उसी स्थान की सामाजिक रीतियों नीतियों के अनुसार रहना। दोस्तों, आज के समय में जो व्यक्ति समाज की रीतियों के अनुसार नहीं चलते हैं उन्हें समाज जल्दी से अपनाता नहीं है। इस कारण से सभी समाज के अनुसार चलने लगते हैं और जहां वे रहते हैं वहीं की बोलचाल, रहन-सहन, खाना पीना आदि अपना लेते हैं। इस तरह से जब कोई व्यक्ति जहां रहता है उसी स्थान के अनुकूल बन जाता है तब इसे jaisa desh vaisa bhesh कहा जाता है। यानी jaisa desh vaisa bhesh muhavare या लोकोक्ति का अर्थ है जहां रह रहे हो उसी स्थान की सामाजिक रीतियों और नीतियों के अनुसार रहना होता है और जहां पर जहां रह रहे हो उसी स्थान की सामाजिक रीतियों और नीतियों के अनुसार रहने की बात होती है, वहीं इस मुहावरे या लोकोक्ति का वाक्य प्रयोग किया जाता है। jaisa desh vaisa bhesh muhavare या लोकोक्ति का वाक्य प्रयोग। पहला वाक्य प्रयोग, कई वर्षों से भारत में रह रहे कुछ अंग्रेजों ने हिंदी बोलना शुरू कर दिया। सच है, jaisa desh vaisa bhesh. दूसरा वाक्य प्रयोग, जब से रामू गुजरात गया है गुजराती बोलने लगा है। यही है jaisa desh vaisa bhesh. तीसरा वाक्य प्रयोग, जब रामलाल शहर जाता है तो शहरी बन जाता है और गांव में जाता है तो गांव में रहने वाले लोगों की तरह रहने लग जाता है और कोई कह भी नहीं सकता कि यह गांव का है या शहर का। यही है jaisa desh vaisa bhesh. चौथा वाक्य प्रयोग, प्रताप विदेश जाकर क्या आ गया, पूरी तरह से विदेशी बन गया। सच है, jaisa desh vaisa bhesh. पांचवा वाक्य प्रयोग, बेटे को अंग्रेजी स्कूल में भेजने के कारण से यह अंग्रेजी बोलने लगा है। यही है jaisa desh vaisa bhesh. छठा वाक्य प्रयोग, भाई जब शहर पढ़ने के लिए आए हो तो शहरी तो बनना ही पड़ेगा, क्योंकि jaisa desh vaisa bhesh.
सातवां वाक्य प्रयोग, लॉ कॉलेज में पढ़ने के कारण से रवि प्रकाश हर समय कानून की बातें करने लगा है, सच है, जैसा देश वैसा भेष। आठवां वाक्य प्रयोग, आजकल तुम तो बड़े लोगों के साथ खाना पीना कर रहे हो, तभी बड़े अच्छे अच्छे पकवान खाने लगे हो, सच है, जैसा देश वैसा भेष। दोस्तों, इस तरह से जैसा देश वैसा भेष मुहावरे या लोकोक्ति का वाक्य में प्रयोग किया जाता है। अगर आप इस मुहावरे या लोकोक्ति के बारे में किसी भी तरह का प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप विभिन्न तरह के मुहावरे व लोकोक्तियों के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि अगले विभिन्न तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके और आप अनेक तरह के मुहावरे व लोकोक्तियों के बारे में ज्ञान हासिल कर सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।